नमः संस्कृताय मित्रों, Chandra Institute के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अखिलेश सर आज आप सभी लोगों से संस्कृत भाषा या शिक्षण से संबंधित प्रश्नों की चर्चा करता हूं, जो कि आपके CTET, MPTET, Rajasthan TET से संबंधित प्रश्न हैं। आइए देखते हैं प्रश्नों को। प्रश्न संख्या एक में लिखा हुआ है कि काचित बाला यदि मातृभाषया सम्यक्तया पठति तर्हि, काचित माने कोई बाला, कोई बालिका, यदि मातृभाषा के द्वारा सम्यक्तया माने अच्छी तरह से, पठति माने पढ़ती है, तरही माने तब क्या होगा। अगर कोई एक छात्रा है, अगर हिंदी भाषा मातृभाषा, जो भी उसकी मातृभाषा हिंदी भाषा है, वह जो है बड़ी अच्छी ढंग से, बड़े अच्छे ढंग से पढ़ती है, तरही माने तब क्या होगा। सा सम्यक्तया पठितुम मातृभाषा मातृभाषया लेखितुम न शक्नोति। वह अच्छी तरह से पढ़ने के लिए मातृभाषा के द्वारा लिखने में समर्थ नहीं होगी। सा सम्यक्तया पठितुम, वह अच्छी तरह से पढ़ने के लिए मातृभाषा के द्वारा लेखितुम न शक्नोति, लिखने के लिए समर्थ नहीं हो सकेगी। यदि आप हिंदी भाषा मातृभाषा को अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं तो ऐसी बात नहीं है कि आप हिंदी भाषा में लिखने में समर्थ नहीं हैं, लिख लेंगे। तो यहाँ न लिखा हुआ है इसलिए यह उत्तर नहीं होगा। दूसरा है सा स्वपठन कौशलस्य प्रयोगम द्वितीय भाषया अधिगमे कर्तुम शक्नोति। सा बाला, वह बालिका अपने पठन कौशल का प्रयोग करके द्वितीय भाषा के द्वारा अधिगमे कर्तुम शक्नोति, अध्ययन कर सकती है। अगर वह मातृभाषा को पढ़ना जानती है तो अपने पठन कौशल के पठन कौशल का प्रयोग करके वह दूसरी भाषा, संस्कृत भाषा या अन्य जो भाषा है उसको भी वह पढ़ सकती है। तीसरा, सा स्वपठन कौशलस्य उपयोगम द्वितीय भाषायाः अधिगमे कर्तुम न शक्नोति। वह पठन कौशल का उपयोग द्वितीय भाषा के अध्ययन में नहीं कर सकती है। क्या ऐसा हो सकता है? नहीं। सा अनेकासु भाषासु पठितुम लेखितुम न पठितुम च शक्नोति। वह अनेक भाषाओं को पढ़ और लिख सकती है। अनेक भाषाओं को पढ़ और लिख सकती है तो अनेक भाषा पढ़ लिख नहीं सकती है। मातृभाषा अगर पढ़ना जानती है तो संस्कृत भाषा पढ़ सकती है। अब यहाँ उत्तर कौन सा सही होगा आप लोग बताएं। तो देखिए सीधी सी बात है, यदि कोई बालिका हिंदी भाषा मातृभाषा के द्वारा अच्छी तरह से वह पढ़ना जानती है तो निश्चित रूप से वह द्वितीय भाषा भी पढ़ने में समर्थ होगी। तो प्रश्न संख्या एक का बी सही होगा, न ए होगा, न सी होगा और न ही डी होगा।
प्रश्न संख्या दो में लिखा हुआ है कि शिक्षित निष्कर्ष प्राप्तुम पठनार्थम चर्चार्थम चिंतनार्थम तर्क वितर्कार्थम च विचारान दातुम छात्राः आहूताः, किम एतत् कथयितुं शक्यते। शिक्षित निष्कर्ष को, पढ़ाए गए पाठ के निष्कर्ष को प्राप्त माने प्राप्त करने के लिए जो भी शिक्षित किया गया, जो भी पठन पाठन किया गया, उसके निष्कर्ष को पाने के लिए, पढ़ने के लिए, चर्चा के लिए, चिंतन के लिए, तर्क और वितर्क के लिए तथा विचारान दातुम विचारों को देने के लिए छात्राः आहूताः, छात्रों को बुलाया गया है। किम एतत् कथयितुं शक्यते, इसे क्या कहा जा सकता है, इसे क्या कहा जा सकता है। कोई अध्यापक है, वह जो पढ़ाया पाठ पढ़ाया, जैसे गंगा प्रदूषण नामक पाठ है, गंगायाः प्रदूषणम निवारणाय, गंगा प्रदूषण का निवारण करने के लिए कोई पाठ पढ़ाया गया, उसके बाद उस निष्कर्ष को, उस जो पढ़ाए गए पाठ के निष्कर्ष को पाने के लिए छात्रों के द्वारा पढ़ने के लिए, चर्चा के लिए, चिंतन करने के लिए, तर्क वितर्क के लिए, विचार विचारों को देने के लिए छात्रों को बुलाया गया। किम एतत् कथ्यते, इसे क्या कहा जा सकता है? आदान प्रदान कहा जा सकता है, नकारात्मक समीक्षा कहा जा सकता है, समीक्षात्मक शिक्षण प्रविधि कहा जा सकता है और गंभीर चिंतन कहा जा सकता है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर पढ़ने के लिए, चर्चा के लिए, चिंतन के लिए, तर्क वितर्क के लिए और विचार के लिए बात कही जा रही है, तो इस पर निश्चित रूप से जो है गंभीर चिंतन ही किया जाएगा। ठीक है, तो यह क्या कहा जाएगा? गंभीर चिंतन। प्रश्न संख्या दो का डी सही होगा, न ए न बी और न ही सी सही होगा। ठीक है, प्रश्न संख्या तीन की बात करते हैं। प्रश्न संख्या तीन में लिखा हुआ है कि विशिष्ट शिक्षणाधिगम प्रक्रिया कार्यान्विताः कर्तुं शिक्षकः कक्षायां यत् करोति तत् कथ्यते। विशिष्ट शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को कार्यान्वित कार्यान्वित करने के लिए शिक्षक कक्षा में जो करता है तत् कथ्यते, उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जा सकता है? प्रक्रमाः कहा जा सकता है, अधिगमाः कहा जा सकता है, पद्धति ही कहा जा सकता है, कौशल कहा जा सकता है। देखिए, विशेष शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में जो कार्यान्वित करने के लिए, कार्य करने के लिए शिक्षक कक्षा में जो करता है उसे क्या कहते हैं? प्रक्रम, प्रक्रम माने भली प्रकार क्रम से, अधिगम माने अध्ययन, पद्धति माने भली प्रकार से, पद्धति रूप में, पठन पाठन करा करके विशिष्ट शिक्षण की बात हो रही है। विशेष शिक्षण की अध्ययन की प्रक्रिया में, विशेष शिक्षण अध्ययन की प्रक्रिया को कार्यान्वित करने के लिए कक्षा में जो करता है वह क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो निश्चित रूप से उसे हम पद्धति कहते हैं। पद्धति के द्वारा जो शिक्षण पद्धति हैं उन शिक्षण पद्धतियों से ही हम विशिष्ट शिक्षा का अध्ययन करते हैं। ठीक है, कौशल तो हैं, अधिगम तो हैं, प्रक्रम तो हैं, लेकिन इन चारों विकल्पों में जो उचित विकल्प होना चाहिए वो है पद्धति। ठीक ना, शिक्षण पद्धति से ही विशिष्ट शिक्षा का अध्ययन किया जा सकता है। प्रश्न संख्या तीन का सी सही होगा, न ए होगा न बी और न ही सी। प्रश्न संख्या चार में लिखा हुआ है कि चतुर्थ कक्षायाः शिक्षिका ज्योतिः छात्राणां श्रवण कौशलस्य मूल्यांकनं करोति। श्रवण कौशल परीक्षणार्थम अधोलिखितेषु कस्य कार्यस्य न्यूनतमा उपयोगिता वर्तते। न्यूनतमा बल, यहाँ न्यूनतमा की बात की जा रही है, ठीक ना। नीचे श्रवण कौशल परीक्षा के लिए नीचे लिखे में किस कार्य का सबसे अधिक कम उपयोग होता है? न्यूनतमा न्यूनतमा उपयोगिता वर्त सबसे कम उपयोग होता है श्रवण कौशल की परीक्षा में, उसकी बात कही जा रही है। चतुर्थ कक्षा की अध्यापिका ज्योति नामक छात्रा को श्रवण कौशल का मूल्यांकन करती हैं, श्रवण कौशल का मूल्यांकन करती हैं। तो उस श्रवण कौशल परीक्षा के लिए जो नीचे लिखे गए विकल्प हैं, इन विकल्पों में से किसका सबसे अधिक कम प्रयोग होता है, न्यून प्रयोग होता है? तो वेतारयन्ते वेतारयंत्रे चलचित्र चलति क्रिकेट व्याख्यानम श्रुत्वा अवगमनम, बेतार यंत्र के माध्यम से चलते हुए क्रिकेट व्याख्या को सुनकर के अवगमन करना, जानना। एकस्याः कथायाः श्रवणं कृत्वा, एक कथा को सुन करके तस्यां घटितानां घटनानां योग क्रमेण उल्लेखः, उस घटना को, उस घटित घटना का योग क्रम से उल्लेख करना, यह भी सही है। कोई भी कथा, कोई भी बात किसी भी अध्यापक के द्वारा जो सुनाई गई, वह जब छात्र सुनते हैं तो उस घटित घटना का योग क्रम से, मतलब एक कड़ी के बाद एक कड़ी जिस तरह से बताया गया उस क्रम में उल्लेख करना, यह श्रवण कौशल का मूल्यांकन सही है। वार्तालापम श्रुत्वा सारांश ग्रहणम, वार्तालाप को सुनकर के उसके सारांशों को ग्रहण करना। श्रवण कौशल का यह अभिप्राय नहीं है केवल सुन लेना, सुनना ही केवल श्रवण कौशल नहीं है। श्रवण कौशल का अभिप्राय भी है कि उसके अर्थों को भी ग्रहण करना। अन्य मनस्क होकर के, एकाग्र चित्र होकर के अपने अध्यापक या किसी वक्ता के द्वारा जो बात बताई जा रही है उनको, उसकी बातों को सुनते हुए अर्थ ग्रहण करना भी श्रवण कौशल का मुख्य उद्देश्य होता है। ठीक है ना, तो यह भी सही है। एकम गानम श्रुत्वा विषय बोध, एक गान को सुन करके विषय का बोध होना, एक गीत है उसको सुन करके विषय का बोध होना, यह भी बात सही है। तो ये तीनों बात बी और सी और डी जो हैं, इनका श्रवण कौशल का मूल्यांकन तो इस प्रकार से होता है, लेकिन यहाँ न्यूनतम की बात आ रही है तो न्यूनतम उपयोग किसका किया जाता है, तो ये है प्रश्न संख्या चार का ए, बेतार यंत्र चलत क्रिकेट व्याख्यानं श्रुत्वा अवगमनम, बिना बेतार यंत्र के माध्यम से चलते हुए क्रिकेट क्रिकेट की व्याख्या को सुन करके जानना, यह नहीं है। प्रश्न संख्या चार का ए सही होगा। ठीक है, प्रश्न संख्या पाँच में लिखा हुआ है कि यदा विद्यार्थिनः पूरक पठन सामग्रीषु एकां लघुकथां पठन्ति तदा ते, जब विद्यार्थी पूरक पठन सामग्रियों में एक छोटी कथा पढ़ते हैं तब वे क्या करते हैं। जब विद्यार्थी पूरक पठन सामग्री में, पूरक ठीक है ना, विपरीत पठन सामग्रियों में एक छोटी लघु कथा पढ़ते हैं तब वे क्या करते हैं। लेखन कौशल के विकास के लिए पढ़ते हैं, पठित अंश में प्रत्येक शब्दों के अर्थ ज्ञान करने के लिए, आनंद की अनुभूति के लिए पढ़ते हैं, कठिन शब्दानाम वर्तनी ज्ञानार्थम पठेयु, कठिन शब्दों की वर्तनी को वर्तनी को ज्ञान माने जानने के लिए पढ़ते हैं, पढ़ना चाहिए। तो देखिए लघु कथा पठन तब वे क्या करते हैं, तो पूरक पठन सामग्रियों में जब एक छोटी कथा पढ़ते हैं तो पढ़े हुए अंश के प्रत्येक शब्द के अर्थ का ज्ञान करना चाहिए। ठीक है ना। तो प्रश्न संख्या पाँच का यहाँ पर भी होगा। कोई भी छोटी कथा पढ़ते हैं तो उसके पढ़े हुए अंशों के शब्दों का अर्थ का ज्ञान करना चाहिए, कुर्युः करना चाहिए। ठीक है ना। न ये होगा लिखित, न आनंद और न ही कठिन शब्द। प्रश्न संख्या पाँच का भी सही होगा। प्रश्न संख्या छह में लिखा हुआ है कि शिक्षिका कक्षायां स्थित स्थितानां वस्तूनां नामानि करगद पट्टिकायां लिखित्वा वस्तूनाम् उपरि आरोपयति एवं सा। एक शिक्षिका कक्षा में स्थित वस्तुओं के नामों को कागज की पट्टिका पर कागज की पट्टिका पर लिख करके वस्तुओं के ऊपर आरोपित करती है, वस्तुओं के ऊपर जो है चिपका देती है। एवं सा, इस प्रकार से वह क्या करती है। देखिए, एक शिक्षिका है, अध्यापिका हैं, कक्षा में स्थित वस्तुओं के नाम को वस्तुओं के नाम को, जैसे आचार है, रोटी है, चावल है, दाल है, हाँ, तमाम प्रकार के फल फूलों के नाम हैं, ऐसी वस्तुओं के नाम को करगद पट्टिका माने कागज की पट्टी पर लिख करके उन वस्तुओं के ऊपर आरोपित कर देती है, माने चिपका देती हैं। एवं सा, इस प्रकार से वह क्या करती हैं।
कक्षां व्यवस्थिता करोति, कक्षा को व्यवस्थित करती हैं। कक्षायाः वातावरण मुद्रित पठन सामग्रियं करोति, कक्षा के वातावरण के कक्षायाः कक्षा के वातावरण को मुद्रित पठन सामग्री मय करती हैं। मुद्रित मुद्रित माने अंकित चिन्हित पठन सामग्री से युक्त करती हैं। पर्यावरण विज्ञान का पाठ करती हैं। छात्राणाम शुद्ध वर्तनी ज्ञानम कारयति, छात्रों को शुद्ध वर्तनी का ज्ञान कराती हैं। तो ऐसी बात नहीं है। देखिए यहाँ पर ऊपर वस्तुओं के ऊपर नाम लिखा जा रहा है तो वह मुद्रित माने चिन्हित पठन सामग्री मैं करती हैं, अर्थात प्रश्न संख्या छः का बी सही होगा, न ए होगा, न सी होगा और न ही डी होगा। ठीक है ना। यहाँ व्यवस्था, कक्षा की व्यवस्था की बात ही नहीं है, पर्यावरण विज्ञान की बात ही नहीं है, छात्रों की शुद्ध वर्तनी का ज्ञान की बात ही नहीं है, वह खुद लिख करके चपका देती हैं तो कक्षा का वातावरण जो होता है वह मुद्रित पठन सामग्री मय हो जाता है, ऐसा वो काम करती हैं। ठीक है ना। प्रश्न संख्या छः का बी। प्रश्न संख्या सात की बात करते हैं। षष्ठ कक्षायाः भाषायाः शिक्षिका स्वछात्रेभ्यः परस्परं पुस्तिकानाम् आदान प्रदानं कर्तुं निर्दिशति तथा तत्रत्य त्रुटीनाम् अन्वेषणं कर्तुं सूचयति, एतेन सा कस्य अभ्यासं कारयति। देखिए कक्षा छः की भाषा की शिक्षिका, छठवीं कक्षा के भाषा की शिक्षिका स्वछात्रेभ्यः अपने छात्रों के लिए परस्पर पुस्तिकानाम आदानं प्रदानं कर्तुं निर्दिशति, पुस्तिकाओं के आदान प्रदान करने का निर्देश देती हैं, तथा तत्र त्रुटीनाम अन्वेषणं कर्तुं सूचयते, तो वहाँ पर गल त्रुटियाँ माने गलतियों के अन्वेषण माने खोज के लिए सूचना देती हैं। एतेन सा कस्य अभ्यासं कारयति, एतेन माने इससे सा अध्यापिका, सा शिक्षिका, वह अध्यापिका कस्य अभ्यासं कारयति, किस अभ्यास को कराती हैं, कि कैसा अभ्यास कराती हैं, पठनस्य पढ़ने का अभ्यास कराती हैं। देखिए सीधी सी बात है, अध्या आप अध्यापक हैं, आप टीचर हैं, आपकी कक्षा में जो छात्र हैं वो एक दाएं और बाएं वाले छात्रों की पुस्तिकाओं का क्या कर दिया, वहाँ पर आदान प्रदान करवा दिया, परस्पर एक दूसरे का, आप अपनी कॉपी ले लो, आप अपनी कॉपी ले लो, चेंजिंग करवा दिया, वहाँ पर परिवर्तन करवा दिया, चेंज करवा दिया कॉपी। और पुनः एक दूसरे छात्रों को आपने निर्देश दिया कि आप क्या करेंगे, इनकी गलतियों को ढूंढेंगे, ठीक है ना, गलतियों को ढूंढने का काम करवाते हैं। पठन से पढ़ने का, समकक्षा नाम संशोधन से समकक्षा के संशोधन का, प्रतिपुष्टेः प्रदानस प्रतिपुष्टि प्रदान का, सहाध्ययन से सह अध्ययन का। तो देखिए यहाँ पर जो त्रुटियों का अन्वेषण करने की सूचना देती हैं, इससे वे प्रतिपुष्टि का प्रतिपुष्टि प्रदान करती हैं, प्रतिपुष्टि प्रदान करती हैं, प्रतिपुष्टि का वही अभ्यास करवाती हैं, ठीक है ना। जब एक दूसरे, प्रतिपुष्टि का मतलब होता है संतुष्टि, अपने में संतुष्ट होना। जब एक छात्र दूसरे छात्र की गलती ढूंढ रहा है तो वहाँ पर गलती होने का चांस ही नहीं है और स्वयं वहाँ पर छात्रों में उत्सुकता आती है, जागरूकता आती है, ठीक ना, स्वयं वो संतुष्टि को प्राप्त करते हैं। प्रश्न संख्या सात का यहाँ पर सी सही होगा, न ए होगा, न बी होगा और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या आठ में लिखा है कि प्रभावी अधिगमनाय छात्राः कीदृशाः भवेयुः। प्रभावी अधिगमन के लिए छात्रों को कैसा होना चाहिए, प्रभावी प्रभावात्मक अध्ययन के लिए छात्रों को कैसा होना चाहिए। जिज्ञासा पूर्णाः सक्रियाः च, जिज्ञासा पूर्ण और सक्रिय होना चाहिए। आज्ञाकारिणः आज्ञाकारी होना चाहिए। परीक्षा कृते सज्जिता, परीक्षा के लिए सुसज्जित होना चाहिए, तैयार होना चाहिए। मौन व्रतधारिणः निष्क्रियाः च, मौन व्रतधारी और निष्क्रिय होना चाहिए। हाँ, न बोलना है न कुछ करना है, निष्क्रिय एकदम पड़े रहना है। तो इसका उत्तर क्या होगा बताएं। देखिए, प्रभावी अधिगमन के लिए, प्रभावात्मक अध्ययन के लिए जब छात्र जिज्ञासापूर्ण रहेंगे और सक्रिय रहेंगे तभी वहाँ पर अध्ययन प्रभावी हो सकेगा, अध्ययन का प्रभाव हो सकेगा। जब छात्र निष्क्रिय रहेंगे और मौन व्रतधारी रहेंगे तो वहाँ पर निश्चित रूप से वह अध्ययन, वह कक्षा जो है, कक्षा में अध्ययन प्रभावी नहीं हो सकता है। प्रश्न संख्या आठ का यहाँ पर ए सही होगा, न बी होगा, न सी होगा और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या नौ में लिखा हुआ है कि निम्नलिखितेषु किम कथनम असत्यम स्वायत्त शिक्षार्थिनः ते एव ए। निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है, कौन सा असत्य है, कौन सा गलत है। यहाँ गलत की बात की जा रही है, ठीक है ना। स्वायत्त शिक्षार्थिनः ते एवं ए, स्वायत्त शिक्षार्थिनी वे हैं जो स्व अधिगमनाय, अपने अधिगमन के लिए स्व उत्तरदायित्व स्वीकुर्वन्ति, अपने उत्तरदायित्व को करके स्वीकार करते हैं, अपना उत्तरदायित्व करके स्वीकार करते हैं। अधिगमनार्थम गतिविधीनाम आयोजनं क्रियान्वयन च कर्तुम उद्यताः भवन्ति। अधिगमन के लिए गतिविधियों का आयोजन और क्रियान्वयन करने के लिए उद्यत होते हैं। अधिगमनस्य एतस्य च प्रभावितायाः च निरंतरं समीक्षां कुर्वन्ति। अधिगमन का और इससे प्रभावित होन प्रभाविता है और इसको प्रभावित करने के लिए निरंतर समीक्षा करते हैं। केवल अनुमोदित पुस्तकानि एवं स्रोतो रूपेण स्वीकृत्य तेषु प्रदत्त प्रश्नानाम् उत्तराणि अधिगच्छन्ति, पूर्णतया च अभ्यासान् कुर्वन्ति। केवल अनुमोदित पुस्तकों के पुस्तकों के और स्रोत रूप से स्वीकार करके उनमें दिए गए प्रश्नों के उत्तर को अध्ययन करते हैं और पूर्णतया पूर्ण रूप से अभ्यासान कुर्वन्ति और पूर्ण रूप से अभ्यास करते हैं। तो देखिए, अगर यहाँ पर पूछता स्वायत्त शिक्षार्थी, स्वायत्त माने स्वावलंबी, अपने आप अध्ययन करना, ऐसी दृष्टि से तो देखा जाए तो बी भी सही है, सी भी सही है और डी भी सही है। लेकिन कह रहा है कि स्वायत्त शिक्षार्थियों के लिए, स्वावलंबी छात्रों के लिए जो स्व पठन पाठन करते हैं, अपने आप में तैयारी करने के लिए सजग रहते हैं, ऐसे उन विद्यार्थियों के लिए कौन सा कथन क्या है, असत्य है। तो देखिए यहाँ पर स्व अध्ययन के लिए स्व उत्तरदायित्व, अपने आप उत्तरदायित्व स्वीकार कर लेना चाहिए, अपने पठन पाठन के लिए स्वयं उत्तरदायी होना चाहिए। यह नहीं हो पाएगा, यह नहीं हो पाएगा, तो यह गलत है। प्रश्न संख्या नौ का ए गलत है। बाकी उत्तर की दृष्टि से यहाँ पर ए सही होगा, बाकी बी सी डी गलत हैं। अगर यहाँ सत्य होता तो बी सी डी तीनों सही थे, असत्य की बात पूछ रहा है इसलिए ऑप्शन ए होगा। ठीक है, प्रश्न संख्या दस की बात करते हैं। प्रश्न संख्या दस में लिखा हुआ है कि युगल रूपेण कार्यकरण समये उत्पन्नाः काचित् ध्वनिः प्रदर्शयति। युगल रूप में, युगल रूप से कार्य करने के समय में उत्पन्न कुछ ध्वनि प्रदर्शित करती है, उत्पन्न कुछ ध्वनि प्रदर्शित करती है। क्या प्रदर्शित करती है? युगल रूप से, मतलब दो व्यक्तियों के साथ कार्य करते समय, युगल माने दो व्यक्तियों के साथ कार्य करते समय उत्पन्न कुछ ध्वनि प्रदर्शित करती है। क्या? कक्षायाम नियंत्रणस्य अभावः अतः अव्यवस्था सर्वत्र विराजते। कक्षा में, कक्षा में नियंत्रण का अभाव होता है और अतः अव्यवस्था सभी जगह विराजमान हो जाती है। अध्यापिका कक्षाम अनुशास्तुम अक्षमाः अतः सा अयोग्यता। अध्यापिका कक्षा को, कक्षा के अनुशासित, अनुशासन करने के लिए अक्षम हो जाती है, सक्षम नहीं होती है, अतः वह अयोग्य होती है। भाषा अधिगमने छात्राः रचनात्मक क्रियाः व्यापृतैः शिक्षार्थिभिः सह। भाषा अध्ययन के लिए, भाषा अध्ययन के लिए छात्रों को रचनात्मक क्रिया को, रचनात्मक क्रिया का व्यापृत माने उत्पन्न करके शिक्षार्थियों के साथ, शिक्षार्थ, शिक्षार्थी सह शिक्षार्थियों के साथ भाषा अध्ययन में छात्रों की रचनात्मक क्रिया को उत्पन्न करके, व्यापृत माने व्याप्त करके शिक्षार्थियों के साथ कार्य होता है। शिक्षार्थियों में अनुशासनहीनता है, शिक्षार्थियों में अनुशासनहीनता है, अतः वह अधिगमन नहीं है, अतः वह अध्ययन नहीं है। देखिए, जब दो छात्र युगल रूप से दो लोगों के साथ कार्य करने के समय में जो उत्पन्न कुछ ध्वनि प्रदर्शित करती है तो वह निश्चित रूप से अध्ययन, भाषा अध्ययन में छात्रों की रचनात्मक क्रिया को उत्पन्न करती है शिक्षार्थियों की साथ। इसलिए प्रश्न संख्या दस का सी सही होगा, ए बी और डी गलत होगा।
प्रश्न संख्या ग्यारह की बात करते हैं, पृच्छा आधारित अधिगमनम। पृच्छा आधारित प्रश्न पूछने पर आधारित, पृच्छा माने पूछना, प्रश्न पूछने पर आधारित अध्ययन होता है। शिक्षार्थी स्वायत्ततां प्रेरित, शिक्षार्थियों को स्वतः प्रेरित करना चाहिए। छात्रेषु आलोचनात्मक चिंतन से पोषण न करोति, छात्रों में आलोचनात्मक चिंतन का पोषण नहीं होता है। छात्रेभ्यः आह्वान आह्वान अवस्था नाम अवकाशम न यच्छति, छात्रों के लिए आह्वान अवस्था का अवकाश नहीं यच्छति इच्छा करता है। शिक्षार्थिभ्यः प्रश्नानां कर्तुं स्वतंत्रता न यच्छति, छात्रों के लिए प्रश्नों को प्रश्न करने के लिए स्वतंत्रता नहीं दी जा सकती है, तो ऐसी बात नहीं है। परीक्षा आधारित जो अध्ययन होता है वह छात्रों के लिए आवाहन की बुलाने की अवस्था में अवकाश नहीं होता है, इसलिए प्रश्न संख्या सी ग्यारह का सी होगा, न ए न बी और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या बारह में लिखा हुआ है कि एकस्य प्रभावी भाषा पाठस्य आरंभ भवति, एक प्रभावी भाषा पाठ का प्रारंभ होता है। एक भाषा, एक प्रभावी भाषा पाठ का आरंभ होता है। पाठ के पाठ्य सामग्रियाः प्रस्तुति द्वारा, पाठ की पाठ्य सामग्री की प्रस्तुति द्वारा, मनोरंजक गतिविधियों के अनुस्मरण के द्वारा और अभिप्रेरणा के द्वारा, श्यामपट्ट के ऊपर लिखने के द्वारा, पाठ का अधिगमनात्मक उद्देश्य नाम सूची निर्माणेन, पाठ के अध्यात्म अधिगमनात्मक उद्देश्यों की सूची के निर्माण के द्वारा एक प्रभावी भाषा पाठ का आरंभ, एक प्रभावी एक प्रभावी भाषा पाठ का जो आरंभ होता है वह पाठ के अध्य अधिगमनात्मक उद्देश्यों की सूची निर्माण के द्वारा होता है। प्रश्न संख्या बारह का डी होगा, न ए होगा न बी होगा और न ही सी होगा। प्रश्न संख्या तेरह की बात करते हैं। प्रश्न संख्या तेरह में लिखा है कि प्रोफेसर यशपाल प्रोफेसर यशपाल समिति द्वारा भारम बिना अधिगमनम, भार के बिना अध्ययन इति नामनी प्रतिवेदने कानचित अनुशंसान कृतानि, किस नाम के प्रतिवेदन से किसकी अनुशंसा की गई? निम्नलिखितेषु किम अनुशंसनम न, निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा नहीं की गई, किसका अवलोकन नहीं किया गया? तो देखिए, गृह कार्य से मात्रा न्यूनी भवेत्, प्रोफेसर यशपाल समिति के द्वारा अध्ययन बिना भार का होना चाहिए। उसमें उन्होंने पहला नंबर तो यह बताया कि गृह कार्य की मात्रा कम होनी चाहिए। दूसरी बात, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में गतिविधि आधारित और मनोरंजिका होना चाहिए, मनोरंजक होना चाहिए।
पाठ्य पुस्तकों में प्रतिबंध होना चाहिए, छात्र भार युक्त होना चाहिए, न स्वीकुर्युः, ऐसा नहीं स्वीकार करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर अनुशंसा नहीं हुई, निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा नहीं हुई? तो निम्नलिखित में से शिक्षण अध्ययन की प्रक्रिया में गतिविधि आधारित और मनोरंजिका भवेत, मनोरंजिका होना चाहिए, इसका मनोरंजन होना चाहिए, ऐसा उन्होंने अनुशंसा नहीं किया है कि गतिविधि अधिगमन की प्रक्रिया में गतिविधि आधारित मनोरंजन होना चाहिए, इसका उन्होंने अनुशंसन नहीं किया, अनुशंसा ने वर्णन नहीं किया है ये प्रोफेसर यशपाल की समिति। बाकी न्यूनी गृह कार्य की मात्रा कम होनी चाहिए, पाठ्यपुस्तकों पर प्रतिबंध होना चाहिए, छात्र भारयुक्त नहीं होना चाहिए, इन तीनों की बात की गई, लेकिन इस बी की बात नहीं की गई। तो प्रश्न की दृष्टि से उत्तर बी सही होगा, न ए होगा, न सी होगा, न डी होगा। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या चौदह। बहुभाषिकता कक्षायाम साधन रूपेण व्यवहृते व्यवह्रियेत अर्थात शिक्षक। बहुभाषा की कक्षा में साधन रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए अर्थात शिक्षक। वह शिक्षक क्या करेगा? मातृभाषा के द्वारा अध्ययन कराना चाहिए। विद्यार्थियों की सर्वासां भाषाणां ज्ञानं कुर्यात्, विद्यार्थियों की सभी भाषाओं का ज्ञान कराना चाहिए। विद्यार्थिनां भाषाणां उपयोगं कुर्यात्, विद्यार्थियों के भाषाओं का उपयोग करना चाहिए। अनेक भाषाणाम अध्ययनं कुर्यात्, अनेक भाषाओं का अध्ययन कराना चाहिए। तो देखिए बहुभाषिकता की कक्षा के साधन के रूप में क्या व्यवहार करना चाहिए, तो यहाँ पर होगा मातृभाषा के द्वारा अध्ययन कराना चाहिए। तो प्रश्न संख्या चौदह का ए होगा, न बी न सी और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह की बात करते हैं। डिस्ग्राफिया वर्तते, डिस्ग्राफिया होती है, डिस्ग्राफिया मानी जाती है किसमें? कस्यचित पाठ्य पाठस्य पठने काठिन्यम, किसी पाठ के पढ़ने में कठिनता हो। लिखित भाषा या बोधे भाषागत न्यूनता, लिखित भाषा के ज्ञान में भाषागत न्यूनता। संख्या नाम बोधे अंक गणितीय न्यूनता, संख्या के ज्ञान में अंक गणित की न्यूनता। अवधारणा या बोधे संज्ञानात्मक न्यूनता। तो देखिए डिस्ग्राफिया जो होती है वह लिखित विकार होती है, ठीक ना, और डिसलेक्सिया जो होती है वह पठन विकार होती है, डिस्कैलकुलिया जो होती है वह अंकगणितीय विकार होता है। तो यहाँ प्रश्न की दृष्टि से उत्तर बी सही होगा, न ए होगा, न सी और होगा, न डी होगा। तो आज इतना ही मित्रों, आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और इस समय पर Chandra Institute में 25% का डिस्काउंट चल रहा है। आप सभी लोग अपने Facebook पर, Youtube पर जो है Chandra Institute लेकर के सब्सक्राइब करेंगे, Telegram को आप ज्वाइन करेंगे, Facebook को आप लिंक करेंगे। अन्य जानकारी के लिए आप सभी लोग इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आज इतना ही, आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमः संस्कृताय।